Good afternoon to all. BSc part second organic chemistry के लेक्चर फोर में एक बार फिर से आपका स्वागत है। हमारा विषय चल रहा है Phenol. पहले के तीन लेक्चर में हम Phenol के बनाने की विधियाँ, उसके भौतिक गुण और उसके क्वथनांक के बारे में पढ़ चुके हैं। आज का जो हमारा विषय है वो है Phenol का अम्लीय व्यवहार तथा प्रतिस्थापी समूह का अम्लीयता पर प्रभाव क्या होगा, यानी Phenol का एक एसिडिक नेचर। और अगर हम रिंग पर कोई भी समूह लगा दें, कोई ग्रुप लगा दें, तो वो ग्रुप किस प्रकार से Phenol की अम्लीयता को प्रभावित करेंगे, उसको अब आज हमें पढ़ना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हमने जब Phenol के भौतिक गुण पढ़े थे तो उसमें हमने एक लाइन पढ़ी थी कि Phenol दुर्बल अम्ल होता है। या आप देखिए, Phenol एक दुर्बल अम्ल है। अम्ल कौन होता है? आर्हेनियस का यदि सिद्धांत आपको ध्यान है तो जो जलीय विलयन में H plus ion देता है वो अम्ल होता है, जो OH माइनस देता है वो क्षार होता है। तो अब आप देखिए कि Phenol की अम्लीयता को हम किस प्रकार से समझाएं, और क्योंकि Phenol दुर्बल अम्ल है तो वो जलीय विलयन में H plus ion देगा। तो यदि आपसे प्रश्न ये पूछ लिया जाए एग्जाम में कि Phenol की अम्लीयता को आप समझाइए, तो Phenol की अम्लीयता को दो प्रकार से समझाया जा सकता है। पहला है Phenol की अनुनादी संरचना द्वारा, यानी Phenol की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर द्वारा, और दूसरा होता है फिनॉक्साइड आयन की अनुनादी संरचना द्वारा। तो दोनों को हम एक एक करके पढ़ लेते हैं। यहाँ से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ये भी पूछा जा चुका है कि Phenol की अम्लता को समझाइए, तो इसको आप ध्यान से देखें। Phenol की संरचना आप सभी को पता है, बेंजीन रिंग है, उसके ऊपर OH जुड़ा हुआ है। ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर हैं, या आप देखें कि ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर हैं। तो अब देखिए कि यहाँ स्थिति क्या है, लोन पेयर, सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड। यानी आप अगर Phenol के ऑक्सीजन पर जाएं तो उस पर लोन पेयर है, इसके बाद सिंगल बॉन्ड है, फिर डबल बॉन्ड है, फिर single bond, double bond, single bond, double bond, single bond. इसका मतलब ये यहाँ संयुग्मन है, कॉन्जुगेशन है, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का विस्थानीकरण होगा, इसका मतलब डीलोकलाइजेशन होगा। इलेक्ट्रॉन एक परमाणु से दूसरे परमाणु पर जाएंगे, और, और ये लाइन आपको ध्यान होगी कि जितना डीलोकलाइजेशन ज़्यादा होता है, विस्थानीकृत ज़्यादा होता है, उतना ही वो मॉलिक्यूल जो है वो स्थायी होता है। तो क्योंकि यहाँ कॉन्जुगेशन है, संयुग्मन है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज होंगे और इसकी अलग-अलग अनुनादी संरचनाएं बनेंगी। तो आपकी स्क्रीन पे जो Phenol की अनुनादी संरचनाएं दिख रही हैं वो देखें आप। सबसे पहले आपने Phenol को समझने के लिए इस तरीके से बना लिया। देखिए ये Phenol की संरचना आप सभी को पता है स्ट्रक्चर सबसे पहले। इसके बाद क्या होता है कि Phenol का जो ऑक्सीजन है उसका जो लोन पेयर है वो शिफ्ट होता है कार्बन ऑक्सीजन बंध के बीच में, और डबल बॉन्ड जो है, डबल बॉन्ड का जो पाई इलेक्ट्रॉन है वो शिफ्ट होते हैं इस कार्बन पे। लाइन आपको ध्यान होनी चाहिए कि ऑक्सीजन बंध बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन कार्बन को दे रहा है तो ऑक्सीजन पर आएगा प्लस का चार्ज, आप देखें, और ये जो carbon carbon double bond shift हुआ इस कार्बन पर तो ये आएगा नेगेटिव चार्ज। दूसरे स्टेप में क्या होगा, ये जो नेगेटिव चार्ज है वो डबल बॉन्ड बनाएगा और डबल बॉन्ड नेगेटिव चार्ज। ये लाइन आप ध्यान रखें कि अब आप देखें कि ये जो है नेगेटिव चार्ज ये बनाएगा डबल बॉन्ड और ये जो डबल बॉन्ड है वो नेगेटिव चार्ज बनाएगा। तो देखिए ये बन गया डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड था पहले, अब डबल बॉन्ड बन गया, और यहाँ जो डबल बॉन्ड था वो कन्वर्ट हो गया नेगेटिव चार्ज में। आगे वापस देखें तो ये जो नेगेटिव चार्ज है वो शिफ्ट हुआ यहाँ पे, तो देखिए डबल बॉन्ड बन गया, नेगेटिव डबल बॉन्ड बन गया, और ये जो डबल बॉन्ड था वो बन गया आपका नेगेटिव चार्ज। तो इस तरीके से अनुनादी संरचनाएं बनेंगी। ये अनुनादी संरचनाएं तो आप इलेवेंथ क्लास या फिर फर्स्ट ईयर में पढ़ के आ चुके हैं, इस पर अपन डिटेल बात नहीं करेंगे। बस यही कि Phenol की अनुनादी संरचनाएं इस प्रकार से बनती हैं। और Phenol की जब अनुनादी संरचनाओं को आप अच्छे से देखें तो यहाँ तीन महत्वपूर्ण बात है। पहली बात तो ये कि ऑक्सीजन जो कि एक विद्युत ऋणी तत्व है उस पर धनावेश आया है, पॉजिटिव चार्ज आया है। दूसरी बात आप ये ध्यान रखें कि Phenol की जो बेंजीन रिंग है उसके ऑर्थो तथा पैरा पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज है, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज है। तीसरी महत्वपूर्ण बात ये कि Phenol की मेटा स्थिति पर कोई भी आवेश नहीं है। ठीक है, ये तीन बातें अगर आपको ध्यान है तो आगे के जितने भी क्वेश्चंस और कहना जो आपकी बुक्स में दे रखे हैं क्वेश्चंस, उसको सॉल्व करते वक्त आपको आसानी होगी। तीन बात ध्यान रखनी है, ऑक्सीजन पे प्लस का चार्ज है, दूसरी बात रिंग, रिंग पर नेगेटिव चार्ज है ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर, और तीसरी बात मेटा स्थिति पर कोई भी चार्ज नहीं है। अब आप देखिए कि इसकी अम्लता को हम कैसे समझाएं। जब आपने Phenol की अनुनादी संरचनाएं बनाई तो उसमें देखा कि ऑक्सीजन पर प्लस चार्ज है। पहले के जितने भी लेक्चर हुए हैं उसमें एक लाइन मैंने आपको हमेशा बताई है कि अगर किसी विद्युत ऋणी तत्व पर प्लस का चार्ज आता है तो वो अस्थायी हो जाता है और अपने आप को स्थायी करने के लिए आसानी से या फिर अपने आप को स्थायी बनाने के लिए, अपने आवेश को प्लस चार्ज को उदासीन करने के लिए वो पास वाले परमाणु से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ आकर्षित करता है और उस परमाणु को बाहर निकाल देता है। उदाहरण के तौर पे ये देखिए, ये Phenol था, आपने देखा। तो अगर ये हम हाइड्रोजन की बात करें तो क्योंकि इस विद्युत ऋणी तत्व यानी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर प्लस का चार्ज आया है, तो ये अपने आप को न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचता है। जब इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा तो उसका प्लस चार्ज उदासीन हो जाएगा और हाइड्रोजन H plus की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा, और जो H plus ion देता है जलीय विलयन में वो कहलाता है अम्ल। तो इसीलिए Phenol अम्लीय होता है। ध्यान रखें कि विद्युत ऋणी तत्व पर प्लस चार्ज आया तो अपने आप को उदासीन करने के लिए पास वाले हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लिए और हाइड्रोजन को H plus की फॉर्म में बाहर निकाल दिया, और H plus अगर बाहर निकल रहा है इसका मतलब वो जो अणु है Phenol का अणु वो अम्लीय है। तो एक तो आपको इस तरीके से इसको समझाना है, तो ये तरीका हो गया Phenol की अम्लीयता को समझाने का एक। दूसरा तरीका आप देखें, फिनॉक्साइड की अनुनादी संरचना। देखिए, जब भी किसी की अम्लीयता अगर आपको पता करनी हो तो आप अगर उसमें ऐसा हाइड्रोजन है जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से जुड़ा हुआ है, या फिर उसके निकलने पर बनने वाला आयन अपने आप को अनुनाद द्वारा स्थायी कर सकता है, तो वो यौगिक या वो अणु आसानी से H plus ion बाहर निकाल देता है। तो Phenol की अम्लीयता को इस दूसरे तरीके से जो समझाया जा सकता है वो देखें आप। देखिए, ये जो है सबसे पहले आप देखिए Phenol है। अगर Phenol में से H plus ion बाहर निकाल दिया जाए, H plus का मतलब ये कि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता ज़्यादा होने की वजह से ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ आकर्षित किए, तो हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन रहा नहीं, तो वो H plus की फॉर्म में बाहर निकला। तो H plus निकलने के बाद जो आयन बनता है उसको कहा जाता है फिनॉक्साइड आयन। अब देखें कि फिनॉक्साइड आयन क्या है, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है, वापस से अनुनाद की स्थिति हो रही है, नेगेटिव चार्ज, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर double bond, single bond, double bond. या इसका मतलब हुआ कि यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन का विस्थानीकृत होगा, डीलोकलाइजेशन होगा, और उसकी वजह से ये फिनॉक्साइड आयन जो है वो अपने आप को स्थायी कर लेगा। इंपॉर्टेंट बात ये भी ध्यान रखनी है कि जब इससे पहले वाली अनुनादी संरचना जब अपने Phenol वाली पड़ी तो उसमें ऑक्सीजन पे प्लस का चार्ज था, लेकिन आप यहाँ देखें तो फिनॉक्साइड आयन में ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज है, यानी विद्युत ऋणी तत्व जो है उस पर नेगेटिव चार्ज है, तो वो अस्थायी नहीं होगा। तो अब आप देखें इसकी अनुनादी संरचना बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने पहले बनाई है। नेगेटिव चार्ज डबल बॉन्ड बनाएगा, डबल बॉन्ड नेगेटिव चार्ज बनाएगा। इस तरीके से इलेक्ट्रॉन जो हैं वो पूरे कार्बन और ऑक्सीजन पे डीलोकलाइज होंगे और इसकी अनुनादी संरचनाएँ बनेंगी। और एक इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखना है दोनों अनुनादी संरचनाओं को देख करके, वो बात ये कि फिनॉक्साइड आयन Phenol से अधिक स्थायी होता है क्योंकि इसमें अनुनादी संरचनाएँ ज़्यादा होती हैं। लाइन आपको हमेशा ध्यान रखें, किसी भी एग्जाम में पूछी जा सकती है कि फिनॉक्साइड आयन जो है उसका स्थायित्व, उसकी स्टेबिलिटी Phenol से अधिक होती है क्योंकि उसमें अनुनाद ज़्यादा होता है। फिनॉक्साइड आयन में अनुनाद ज़्यादा होता है, Phenol में उसकी तुलना में कम होता है। तो अब आप देखें कि Phenol से जब H plus ion निकल गया तो बनने वाले फिनॉक्साइड ने अपने आप को अनुनाद द्वारा Phenol से ज़्यादा स्थायी कर लिया। इसी की वजह से Phenol जलीय विलयन में आसानी से H plus दे देता है, क्योंकि H plus जैसे ही निकलेगा तो वो खुद फिनॉक्साइड आयन बना के अपने आप को अनुनादी संरचनाओं द्वारा या फिर डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन के द्वारा अपने आप को और स्थायी बना लेता है। इसीलिए Phenol अम्लीय होता है, यानी आसानी से H plus देने के बाद वो अपने आप को और स्थायी, ज़्यादा स्थायी बना सकता है। इसकी वजह से Phenol अम्लीय होता है। तो देखिए अब दो तरीके थे, एक तो हमने Phenol की अनुनादी संरचनाओं से समझ लिया कि ऑक्सीजन पे प्लस का चार्ज आता है, इसलिए हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लिए और H plus निकाल दिया, इसलिए अम्लीय है। दूसरा तरीका, H plus पहले निकाल दिया तो बनने वाला जो फिनॉक्साइड है वो अपने आप को अनुनाद द्वारा ज़्यादा स्थायी बना सकता है, इसीलिए Phenol आसानी से H plus ion दे देता है। तो यदि आपको प्रश्न ये पूछा जाए अम्लीयता को समझाइए, तो इन दोनों तरीकों से आपको इसकी अम्लीयता को समझाना है। और एक लाइन ये ध्यान रखनी है कि फिनॉक्साइड आयन के का स्थायित्व Phenol से अधिक होता है। एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये ध्यान रखनी है, जो प्रश्न है कि अल्कोहल, यानी एक तो है आपका Phenol C six H five O H और दूसरा था C two H five O H. देखिए अब अम्लीयता की बात करें तो Phenol अधिक अम्लीय है और अल्कोहल तो अम्लीय है नहीं, वो तो बहुत ज़्यादा दुर्बल अम्ल है, इवन लिटमस परीक्षण भी नहीं देता है। तो हमने जो अभी सेकंड वाला जो कंसेप्ट पढ़ा है उसके आधार पर हम ये बता सकते हैं कि ज़्यादा अम्लीय क्या होगा। देखिए जी, इसमें से Phenol में से जब H plus ion निकला तो बनेगा क्या, C six H five O minus, यानी फिनॉक्साइड आयन जिसमें अनुनाद संभव है।
लेकिन अगर हम C two H five O H यानी इथेनॉल में से H plus ion को निकालेंगे तो यहाँ पर बनेगा C two H five O minus यानी इथॉक्साइड आयन। और इथॉक्साइड आयन की संरचना आप इस प्रकार देख सकते हैं, ये सी, ये सी, ये तीनों हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन, ये ऑक्सीजन और यहाँ पे माइनस। अब देखिए नेगेटिव के बाद सिंगल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड, यानी यहाँ कंजुगेशन संयुग्मन है ही नहीं, तो इसमें अनुनाद ही नहीं होगा। जब अनुनाद ही नहीं होगा तो वो अपने आप को स्टेबल कैसे करेगा? जब स्टेबल कर ही नहीं सकता तो H plus को निकालेगा ही नहीं। उसकी दूसरी बात करें, Phenol की बात करें तो Phenol में तो H plus ion निकलते ही फिनॉक्साइड आयन बना, जिसमें negative single bond double bond में मतलब हम कह सकते हैं कि संयुग्मन उपस्थित था और उसकी वजह से वो अपने आप को स्थायी कर लेता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि Phenol अधिक अम्लीय है और अल्कोहल कम अम्लीय है। तो ये जो कंसेप्ट हमने समझाया उसके आधार पर आप समझ सकते हैं कि H plus निकलने के बाद यदि वो अपने आप को स्थायी कर सकता है तो वो अम्लीय होगा और नहीं कर सकता तो वो कम अम्लीय होगा। तो ये दो कंसेप्ट आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। इसके बाद आता है Phenol की अम्लता को प्रभावित करने वाले प्रतिस्थापी समूह, या फिर हम कह सकते हैं कि यदि Phenol की जो बेंजीन रिंग है उसके ऊपर यदि कोई समूह लगा दिया जाए, अब समूह देखिए इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाला भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉन को देने वाला भी हो सकता है, कोई सा भी समूह हो सकता है। तो अब आप अगर ऐसे समूह लगा दिए जाएं तो वो किस प्रकार Phenol की अम्लता को प्रभावित करेंगे वो हम पढ़ने जा रहे हैं। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, इस जो मैंने अब तक पढ़ाया वो, और इसमें अगले दो पॉइंट हम और लेंगे और इसके बाद का कंटिन्यू हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तो अब आप देखें आप कि यदि Phenol के बेंजीन वलय पर इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह लगा दिया जाए तो Phenol की अम्लता को बढ़ाता है। ये लाइन आप ध्यान रखें कि Phenol की बेंजीन रिंग पर यदि इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला समूह लगा दिया जाए तो वो Phenol की अम्लता को बढ़ाएगा। अभी अपन ये बात नहीं कर रहे हैं कि हमने ऑर्थो पे लगाया, मेटा पे लगाया, पैरा पे लगाया। एक लाइन आप ध्यान रखें कि Phenol पे यदि Phenol की जो बेंजीन रिंग है उस पर यदि इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाला हमने समूह लगा दिया, या फिर हम कहें माइनस are या माइनस आई, देखिए आई का मतलब इंडक्टिव इफेक्ट है, प्रेरण प्रभाव है और आर का मतलब रेजोनेटिंग इफेक्ट है, अनुनादी प्रभाव है। ठीक है, तो अभी हम ये नहीं देख रहे हैं कि समूह हम किस ऑर्थो पे लगा रहे हैं या मेटा पे लगा रहे हैं, पैरा पे। बस आप एक लाइन ध्यान रखें कि कहीं पर भी यदि हमने इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला समूह लगाया तो वो Phenol की अम्लता को बढ़ाता है। दूसरी बात, अगर हमने कोई ऐसा समूह लगाया जो रिंग पर इलेक्ट्रॉन दे रहा है या फिर हम कहें कि इलेक्ट्रॉन जो इलेक्ट्रॉन देता है, तो ऐसा समूह Phenol की अम्लता को कम करेगा। अब कंसेप्ट को समझिए कैसे होता है। जब हमने Phenol Phenol की अनुनादी संरचनाएं पढ़ी तो उसके अंदर हमने क्या देखा कि Phenol की जो संरचना है, ये देखिए आप, उसमें अब देखिए कि समझने के लिए बता रहा हूँ, नेगेटिव चार्ज कहाँ कहाँ पे ऑर्थो और पैरा स्थिति पर आया था और ऑक्सीजन पे प्लस का चार्ज था। अब आप सोचिए कि ऑर्थो स्थिति पर हमने कोई ऐसा समूह लगा दिया जो इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। ठीक है, अगर आपने ऑर्थो स्थिति पर इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला समूह लगा दिया तो क्या होगा कि रिंग का जो नेगेटिव चार्ज है उसको वो समूह अपनी तरफ आकर्षित करेगा और आकर्षित करेगा तो रिंग पर नेगेटिव चार्ज कम हो जाएगा। जब रिंग पर नेगेटिव चार्ज कम हो जाएगा तो ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन और आकर्षित होंगे रिंग की तरफ। जब ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन रिंग की तरफ आकर्षित होंगे तो ऑक्सीजन पर जो प्लस चार्ज था वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा और विद्युत ऋणी तत्व पर प्लस चार्ज होने का मतलब अस्थायी होना है, तो और अधिक अस्थायी होने की वजह से उतनी ही जल्दी वो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लेगा और अपने आप को उदासीन करने की कोशिश करेगा और हाइड्रोजन को H plus की फॉर्म में बाहर निकाल देगा। इसकी वजह से हम कह सकते हैं कि देखिए जितने जल्दी निकालेगा तो Phenol की अम्लता को बढ़ाएगा। आप ध्यान रखें, लाइन क्या कही मैंने कि आपने कोई भी समूह लगाया इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला, तो इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला समूह क्या करेगा, रिंग से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा। रिंग में इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई तो रिंग ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ आकर्षित करेगा। जब रिंग अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन आकर्षित करेगा ऑक्सीजन से तो ऑक्सीजन पे तो प्लस चार्ज था और प्लस चार्ज बढ़ जाएगा। जब ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज बढ़ गया तो अपने आप को उदासीन करने के लिए जल्दी से वो पा, पास वाले हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लेगा और H plus निकाल देगा, तो अम्लता को बढ़ाएगा क्योंकि H plus आसानी से निकल जाएगा। दूसरी कंडीशन को समझते हैं कि अगर हमने इलेक्ट्रॉन देने वाला समूह लगा दिया, तो अब आप देखें कि हमने किसी भी स्थिति पर इलेक्ट्रॉन को देने वाला समूह लगाया तो क्या होगा, रिंग पर रिंग पर नेगेटिव चार्ज है, ऑलरेडी नेगेटिव है, जो समूह आपने लगाया उसने और इलेक्ट्रॉन रिंग को दे दिए तो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी बढ़ गए। जब इलेक्ट्रॉन पे रिंग, जब रिंग पर इलेक्ट्रॉन बढ़ गए तो ऑक्सीजन जो है वो इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेगा। जब इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेगा तो देखिए ऑक्सीजन पे प्लस का चार्ज था, उस पर रिंग ने इलेक्ट्रॉन दे दिए और तो उसका प्लस चार्ज कम हो जाएगा। अब उसका प्लस चार्ज कम होने की वजह से वो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन क्यों लेगा जब उसको रिंग से ही इलेक्ट्रॉन मिल गए, यानी प्लस आई प्रभाव वाला इलेक्ट्रॉन देने वाला समूह लगाने पर वो रिंग को इलेक्ट्रॉन देता है, रिंग ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दे देती है। तो ऑक्सीजन पे प्लस का चार्ज था, उसको रिंग ने इलेक्ट्रॉन दे दिए तो वो हाइड्रोजन से क्यों लेगा, तो हाइड्रोजन से लेगा ही नहीं, तो Phenol की अम्लता को उसने कम कर दिया। ये कंसेप्ट है। और लाइन आप ये ध्यान रखिए कि इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला समूह अम्लता को बढ़ाता है और इलेक्ट्रॉन देने वाला समूह Phenol की अम्लता को घटाता है। अब कुछ एग्जाम्पल हैं अपने सामने, जैसे हमने एक से लेकर के छः तक दे दिया है। हम यहाँ पर क्या है, हमने NO2 जोड़ा है। ध्यान रखें कि NO2 का माइनस आर प्रभाव भी होता है और साथ ही साथ माइनस आई प्रभाव भी होता है, यानी दोनों प्रभाव Phenol की अम्लता को बढ़ाते हैं। तो आपसे पूछा जाए कि ये जो छह हमने लिखे हुए हैं, जो समूह लिखे हुए हैं, ग्रुप लिखे हुए हैं, Phenol जो हैं, इसमें सबसे अधिक अम्लीय क्या होगा। हम जितने भी एग्जाम्पल पढ़ने वाले हैं उन सभी में मैं घटते हुए क्रम में यानी डिक्रीजिंग ऑर्डर में, एसिडिटी के डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखूंगा, यानी इनमें सबसे अधिक अम्लीय कौन सा होगा। फर्स्ट को आप देखें तो यहाँ पे मेटा पे जुड़ा हुआ है एक NO2, दूसरे पे देखें तो ऑर्थो पे, तीसरे पे पैरा पे, इसके बाद चौथे पे देखें तो ऑर्थो पैरा दोनों पे है लेकिन दो जगह है। लेकिन फिफ्थ में ऐसा है कि NO2 minus are वाला है, माइनस आई वाला भी है, और ये ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे जुड़े हुए हैं, तीन तीन समूह, तीन समूह जुड़े हुए हैं, यानी ये तीनों मिलकर के रिंग के इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ आकर्षित करेंगे तो रिंग पर इलेक्ट्रॉन की कमी, रिंग पे इलेक्ट्रॉन की कमी तो वो ऑक्सीजन से आकर्षित करेंगे, तो ऑक्सीजन पे तो ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज था अनुनाद की वजह से, रिंग ने और आकर्षित कर लिए तो और पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा, और अधिक पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा तो वो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लेकर जल्दी से H plus निकालेगा, यानी सबसे अधिक अम्लीय होगा फिफ्थ वाला। ठीक है, फिफ्थ के बाद कौन सा होगा जिसपे दो समूह लगे हुए हैं, फोर्थ वाला।
अब बात यह आती है कि सेकंड ऑर्थो पोजीशन पे है और थर्ड देखें तो नाइट्रो जो है वो पैरा पोजीशन पे है। एक लाइन जब हमने फर्स्ट अभी पढ़ा, फर्स्ट पेज जो हमने पढ़ा, उसमें एक लाइन लिखी थी कि अनुनादी संरचनाएं Phenol की जब पढ़ी उसमें कहीं पर भी मेटा स्थिति पर कोई भी चार्ज नहीं आया, यानी कार्बन के पास जितने इलेक्ट्रॉन थे उतने ही इलेक्ट्रॉन रहे। ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज आया था। तो आप ध्यान रखें कि ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर जब भी कोई समूह लगाया जाएगा तो वो थोड़ा प्रभावी ज़्यादा होगा, चाहे वो प्लस आई हो माइनस आई हो, प्लस are हो माइनस are हो। तो अब सवाल ये आता है कि अब एक है सेकंड नंबर और एक है थर्ड नंबर, तो आप ध्यान रखें कि अगर हम आर की बात करें, अनुनादी प्रभाव आर प्रभाव की बात करें तो वो सबसे अधिक प्रभावी होता है पैरा स्थिति पर। और अगर हम आई की बात करें, इंडक्टिव इफेक्ट की बात करें, तो वो होता है आपके ऑर्थो स्थिति पर। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि अनुनादी प्रभाव ज़्यादा शक्तिशाली होता है प्रेरण प्रभाव के, तो उत्तर हमें जो देना है वो रेजोनेटिंग इफेक्ट are के हिसाब से ही देना पड़ेगा। तो मैंने क्या कहा, आर प्रभाव सबसे अधिक प्रभावी कहाँ पर होता है, पैरा स्थिति पर। यानी पैरा स्थिति वाला जो नाइट्रो है, पैरा स्थिति पर नाइट्रो जो जुड़ा हुआ है वो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ आकर्षित करेगा, यानी Phenol की अम्लता को ज़्यादा बढ़ाएगा। तो यहाँ आएगा थ्री, थ्री के बाद आएगा ऑर्थो वाला टू, इसके बाद आएगा वन और इसके बाद आएगा सिक्स। मेटा इसलिए क्योंकि मेटा पे भले ही आपने देखा कि Phenol की अनुनादी संरचनाएं में मेटा स्थिति पर कोई भी नेगेटिव चार्ज नहीं आता, लेकिन कहीं ना कहीं इसका माइनस आई प्रभाव NO2 का लगेगा और उसके कारण Phenol की अम्लता बढ़ेगी, तो वो Phenol से तो अधिक अम्लीय होगा ही होगा। तो क्वेश्चन सॉल्व करने का इस तरीके से तरीका है आपका। तो यदि आपको अम्लता समझाने को आए तो आप इस तरीके से कर लेंगे। ध्यान रहे NO2 का प्रभाव जो होता है वो माइनस are और माइनस आई दोनों होता है। इसी तरीके समूह दूसरे भी होते हैं, जैसे कीटोन हुआ, एल्डिहाइड हुआ, इस तरीके जो समूह होते हैं उनका प्रभाव जो है वो माइनस are या माइनस आई ही होता है। अगला देखें आप, अगला ये है कि यदि Phenol की बेंजीन वलय पर हम ऐसा समूह लगा दें जो प्लस are या प्लस आई दोनों में से कुछ भी शो करता हो। वापस से वही बात, मैंने क्या कहा कि प्लस are यानी इलेक्ट्रॉन को रिंग देगा, आ, रिंग को इलेक्ट्रॉन देगा, सॉरी, प्लस are प्रभाव क्या करेगा? प्लस are और प्लस आई रिंग को इलेक्ट्रॉन देंगे, रिंग पर इलेक्ट्रॉन बढ़ गए तो वो ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दे देगा। ऑक्सीजन पे प्लस का चार्ज है, रिंग ने इलेक्ट्रॉन दे दिए तो उसका चार्ज उदासीन हो गया। उदासीन हो गया तो वो पास वाले हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन क्यों लेगा? जब नहीं लेगा तो आप ये देखें कि Phenol की अम्लता को उसने कम कर दिया, क्योंकि अब हाइड्रोजन निकलेगा ही नहीं। तो सीधी सी एक लाइन कि प्लस are या प्लस आई वाले समूह जब बेंजीन वलय पर लगाए जाएँगे तो वो Phenol की अम्लता को कम करते हैं। और ध्यान रखें कि हमें जो उत्तर देना है वो किस प्रकार से देना है। यहाँ पर आप देखें हमने सी एच थ्री लगाया है और सी एच थ्री का प्रभाव क्या होता है? प्लस आई। प्लस आई का मतलब रिंग की तरफ इलेक्ट्रॉन देने का। तो ये अब आप ये सोचें कि इन सब में से सबसे अधिक अम्लीय कौन सा होगा? निश्चित रूप से नंबर वन होगा, क्योंकि नंबर वन पर कोई भी इलेक्ट्रॉन देने वाला समूह नहीं है। यानी ये तीनों जो हैं, दो, तीन और चार जो हैं, ये तीनों Phenol की अम्लता को कम करने वाले हैं। अब आगे होगा कि कौन कितना कम करेगा वो अलग बात है, लेकिन Phenol के ऊपर क्योंकि कोई भी एक नंबर पर कोई भी समूह नहीं जुड़ा हुआ है तो इसका मतलब सबसे अधिक अम्लीय ये होगा। अब आप देखें इसके बाद होगा नंबर थ्री। नंबर थ्री क्यों होगा आप देखें, नंबर थ्री है कि सी एच थ्री मेटा स्थिति पर है। हमने जब Phenol की अनुनादी संरचनाएं पढ़ी तो हमने क्या देखा कि ऑर्थो और पैरा पर नेगेटिव था, मेटा पर कोई भी चार्ज नहीं था। तो आप ये देखें कि मेटा स्थिति पर जब सी एच थ्री लगेगा यानी प्लस आई, यहाँ पे आर नहीं है, प्लस आई की बात हो रही है। प्लस आई का मतलब ये सी एच थ्री का काम होता है रिंग को इलेक्ट्रॉन देना। तो जब मेटा स्थिति पर सी एच थ्री हो तो वो Phenol की अम्लता को ऑर्थो और पैरा की तुलना में कम प्रभावित करेगा। यानी कम प्रभावित करेगा इसका मतलब Phenol से तो उसकी अम्लता कम होगी, लेकिन ऑर्थो और पैरा से उसकी अम्लता ज़्यादा होगी। ठीक है, अब वापस वही बात आ गई टू और फोर। अब इन दोनों में से ज़्यादा अम्लीय कौन सा होगा? मैंने आपको कहा था कि जो आई प्रभाव होता है वो ऑर्थो स्थिति पर ज़्यादा होता है। ठीक है, यानी सी एच थ्री जो और चार नंबर की बात करें, जो सी एच थ्री है वो ऑर्थो स्थिति पर है। ऑर्थो स्थिति पर मतलब वो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा देगा रिंग को, किसकी तुलना पे? नंबर टू की तुलना में। तो नंबर फोर की अगर बात करें ऑर्थो स्थिति पर सी एच थ्री है तो ये इलेक्ट्रॉन क्योंकि ज़्यादा देगा रिंग में तो Phenol की अम्लता को ज़्यादा कम करेगा, यानी ये सबसे लास्ट में आएगा। अगर दो नंबर की बात करें तो C H three para position पे है और पैरा पोजीशन पर आई प्रभाव तुलनात्मक दृष्टि से कम होता है। कम होगा मतलब सी एच थ्री इलेक्ट्रॉन कम देगा। जब कम देगा तो Phenol की अम्लता को कम तो करेगा, लेकिन ऑर्थो की स्थिति में, ऑर्थो की ऑर्थो की स्थिति में अगर हम बात करें तो ऑर्थो स्थिति वाला कम अम्लीय होगा और पैरा स्थिति वाला ज़्यादा अम्लीय होगा। तो इसमें क्यों क्या आएगा? टू, और इसके बाद आएगा फोर। ऑर्थो और पैरा में आप ध्यान रखें कि इंडक्टिव इफेक्ट ऑर्थो स्थिति पर ज़्यादा है, यानी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देगा तो अम्लता को ज़्यादा कम करेगा तो सबसे लास्ट में आएगा। ऑर्थो पैरा स्थिति की यदि बात करें तो सी एच थ्री पैरा स्थिति पर है, पैरा स्थिति पर होगा तो ऑर्थो की स्थिति में कम प्रभावित करेगा Phenol की अम्लता को, यानी अम्लता ऑर्थो की तुलना में ज़्यादा होगी, इसलिए टू पहले आएगा फिर फोर आएगा। तो चलिए आज का लेक्चर जो है वो हमारा यहीं तक है। अगर हम आगे पढ़ाएंगे तो थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि देखिए अभी तक जो दो एग्जाम्पल हमने पढ़े हैं इसके पहले वाली स्लाइड के और ये वाली स्लाइड का, इन दोनों में या तो ऐसा समूह है जो इलेक्ट्रॉन खींच रहा है या फिर ऐसा समूह है जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है। मान लीजिए कोई ऐसा समूह लगा दिया जाए जो इलेक्ट्रॉन खींच भी रहा है और इलेक्ट्रॉन दे भी रहा है, तो हम उत्तर किस प्रकार से देंगे वो हम करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। तो अभी तक जो भी अपन ने पढ़ा है उसको अच्छे से देखें, कॉपी पेन लेके बैठें तो समझ में आएगा, और थोड़ी समझने की कोशिश भी करेंगे तो ही समझ में आएगा, अन्यथा सब मिक्स हो जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कोई भी प्रश्न हो तो आप ग्रुप में पूछ सकते हैं। Thank you.